क्या आपके भी मन में कभी ऐसा ख्याल आया है कि आपका खुद का अपना एक Pharmaceutical Company हो जो कि आप अपने ब्रांड नेम के साथ दवा सेल करो मार्केट में? क्योंकि यह जो बिजनेस है बहुत ही प्रॉफिटेबल है। यहाँ पे रेट खुद का डिसाइड किया हुआ आपका रहेगा कि कितना आप एमआरपी रखना चाहते हो अपने प्रोडक्ट पे। तो चलिए बात करते हैं कि कुछ ही हज़ार या एक आध लाख रुपए खर्च करके आप अपना खुद का मेडिसिन का कंपनी कैसे स्टार्ट कर सकते हो शुरू से। तो चलिए डियर समझने का प्रयास करते हैं। यदि आप एक फार्मासिस्ट हो या आप एक मेडिकल स्टोर के ऑनर हो और आपके भी मन में कभी ऐसा ख्याल आया है कि भाई पैसे तो करोड़ों नहीं है अपने पास, लेकिन मन है या प्लान है कि अपना खुद का एक जो है कंपनी हो जहां से हम दवा बनाएं और मार्केट में सेल करें। तो चलिए डियर कंप्लीट मैं समझाने का प्रयास करता हूं, आप समझने का प्रयास कीजिए। मुझे उम्मीद है कि वीडियो के लास्ट आते आते आप ज़रूर समझ जाओगे कि बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट के साथ अपना खुद का एक Pharmaceutical Company कैसे ओपन करना है, यानी कि Pharmaceutical Company की शुरुआत कैसे करना है। तो स्वागत है आप सभी का Udit Pharmacy के यूट्यूब चैनल पे। मैं Udit Narayan Vishwakarma आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि बहुत ही कम लागत के साथ अपना खुद का एक Pharmaceutical Company कैसे आप ओपन कर सकते हो या Pharmaceutical Company की स्टार्टिंग आप कैसे कर सकते हो। तो देखिए मेरे डियर, बहुत से ऐसे यहाँ पे अभी ज्ञानी लोग आएंगे या वीडियो के नीचे आप कमेंट देखोगे तो करेंगे कि क्या बात करते हो, स्टार्टिंग में ही कमेंट करके चले जाएंगे कि कुछ हज़ार या कुछ ही लाख में कैसे पॉसिबल है। तो देखो यदि आप इधर ध्यान दे रहे हो कि अपना कंप्लीट आप सेटअप करोगे मैन्युफैक्चरिंग प्लांट का, जहां पे आप खुद का अपना सेटअप करोगे मशीन भैया सिरप बनाने वाली, टैबलेट बनाने वाली, कैप्सूल बनाने वाली, क्रीम बनाने वाली, ऑइंटमेंट बनाने वाली या जेली बनाने वाली, तो डेफिनेटली आप करोड़ों रुपए खर्च कर दोगे, आपके हाथ कुछ भी नहीं आएगा। लेकिन हम बात कर रहे हैं कंपनी स्टार्टिंग की, तो स्टार्टिंग में ही उन लफड़ों में क्यों पड़ना भैया, जब यहाँ पे आपके पास एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन अवेलेबल है, थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग। अब ये किस बला का नाम है भाई? तो देखो जितनी भी कंपनियां हैं बहुत ही फेमस फेमस में बात करूं, उनका खुद का जो है कि ब्रांड नेम तो होता है, लेकिन जो दवा बनती है, जो दवाइयाँ बनाई जाती हैं वो किसी और फैक्ट्री में बनाई जाती हैं। आप थोड़ा सा समझने का प्रयास करो कि क्या आपको लगता है कि जो उस पार्ट को मैन्युफैक्चर करती है कंपनी वही कंपनी मार्केट में सेल करती है? तो सिर्फ दवा के फील्ड में नहीं, सिर्फ मेडिसिन के फील्ड में नहीं, ऐसा लगभग हर फील्ड में होता है। चाहे आप किसी भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट की तरफ आ जाओ या किसी भी फील्ड में आप देख लो, जो बनने का प्रोसेस है, जो मेकिंग प्रोसेस है, वो करने के लिए कोई और कंपनी है। वो कंपनी सिर्फ बनाने पे ध्यान देती है, ना कि बेचने पे। लेकिन जो बेचने वाली कंपनी है वो सिर्फ बेचने पे ध्यान देती है, ना कि बनाने पे। तो इन सभी के साथ कोलैब करके आप भी स्टार्ट कर सकते हो अपना जो है कि Pharmaceutical company का स्टार्टअप कर सकते हो या मेडिसिन का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पे भी आपको बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, बहुत ही कम खर्च करना पड़ेगा। आपके पास सिर्फ एक ड्रग लाइसेंस होना चाहिए, यानी आप यदि मेडिसिन बेच सकते हो तो आप अपना मेडिसिन का जो है ब्रांड भी लॉन्च कर सकते हो। कुछ ही आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा, कुछ वेबसाइट वगैरह बना करके अपना ब्रांड नेम से ट्रेडमार्क वगैरह ले करके, क्योंकि मेडिकल का जब आप बिजनेस स्टार्ट करते हो, आप से मेडिकल स्टोर और ओपन करते हो, तो डेफिनेटली यहाँ पे 90% लोग होंगे जो अपना लोगो वगैरह, ट्रेडमार्क वगैरह या वेबसाइट वगैरह कंप्लीट नहीं बनवाते होंगे। तो यदि आप मेडिसिन बिजनेस के इस फील्ड में आना चाहते हो तो थोड़ा सा ज़रूरी हो जाता है। ऐसा कोई नहीं है कि ये किए बगैर आप नहीं कर सकते हो, कर सकते हो, लेकिन आप यदि खुद का अपने ब्रांड नेम के साथ लॉन्च करना चाहते हो तो कंप्लीट जो हेल्प सिस्टम है वो आपका खुद का होना चाहिए और कंपनी ऑलरेडी सभी जगह से अप्रूव हो करके आपको देगी। जैसे जीएमपी अप्रूव नहीं है या डब्ल्यू एच ओ अप्रूव नहीं है तो आपकी समस्या नहीं है, वो उस मैन्युफैक्चरिंग प्लांट की समस्या है। आपको सिर्फ अपना ब्रांड नेम देना है और जो भी मार्केट में आपको ऐसा लगता है कि इतना प्राइस के साथ इस प्रोडक्ट को लॉन्च किया जा सकता है, आप वह दो। और इसी के साथ आप ये ध्यान दो कि आपका जो प्रोडक्ट है जो आप खुद के लिए बनवाए हो खुद के ब्रांड नेम से, उसका प्रचार कैसे हो, डॉक्टर तक पहुंचाए कैसे, तो उसके मार्केटिंग पे आपको डेफिनेटली ध्यान देना पड़ेगा। और इसी के साथ कंपनी के साथ आप कोलैब करके अपना ब्रांड नेम के साथ मैन्युफैक्चर बाई वो कंपनी रहेगा, लेकिन सेल्स बाई या जो भी मार्केट बाई है वो आपके कंपनी का नाम रहेगा और आपका ब्रांड नेम, और आप जैसा डिजाइन करवाना चाहो वैसा आप लेबल करवा के अपना जो है मेडिसिन मार्केट में सेल करवा सकते हो। कुछ एम आर वगैरह आपको रखने पड़ेंगे, ये आपका समस्या है। लेकिन मैं जो बताने वाला हूँ कि भैया कुछ ही हज़ार या एक आध लाख रुपए खर्च करके आप कुछ प्रोडक्ट के साथ आ सकते हो मार्केट में। लेकिन यदि यहीं पे कुछ स्टूडेंट ऐसे भी कमेंट करेंगे, कुछ ऐसे भी लोग कमेंट करेंगे कि सर एक आध लाख रुपए में कितना दवा बनवा सकते हैं। भाई सब कैटेगरी में क्यों जा रहे हो? स्टार्टिंग में आप कुछ ही सेक्टर से स्टार्ट कर सकते हो, जैसे न्यूट्रास्यूटिकल से कुछ स्टार्ट करो या कुछ ना कुछ आप ऐसे स्पेसिफिक कुछ सेक्टर चुनो कि हम सिर्फ यही लॉन्च करेंगे मार्केट में। स्टार्टिंग में डेफिनेटली आप सभी कैटेगरी पे ध्यान देने लगोगे तो शायद से शायद मुश्किल हो सकता है। लेकिन यदि आप कुछ कैटेगरी के साथ आना चाहते हो तो डेफिनेटली कुछ ही एक आध लाख रुपए, या मैं बात करूँ कि सिर्फ कुछ ही हज़ार रुपए, तो एक आध लाख से कम में भी स्टार्ट किया जा सकता है। बाकी इसके बारे में आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हो कि कैसे करना है तो वीडियो के साथ बने रहिए, मैं एक एक पॉइंट करके और भी आपको समझा दूंगा।
देखिए करना क्या है, यहाँ पे करना कुछ भी अलग नहीं है। आप अपना मेडिसिन का बिजनेस कर रहे हो, आपके पास ड्रग लाइसेंस वगैरह है, जीएसटी वगैरह है, तो ऑनलाइन वेबसाइट वगैरह बनवा लो, अपना सोशल मीडिया पे लिंक वगैरह जो भी है, जैसा सोशल मीडिया अपना क्रिएट करवा लो सभी अकाउंट, ताकि आपका एक ब्रांड लगे कि हाँ ये एक ब्रांड है रियल जी। चलिए अब बात करते हैं थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग के बारे में। आप किसी भी प्रकार का कोई भी सर्च इंजन ओपन करो, उसमें सर्च करो थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग फार्मास्यूटिकल, तो आपको लाखों कंपनी ऐसी मिल जाएंगी, लाखों नहीं हज़ारों शायद ऐसी मिल जाएंगी जो कि आपके लिए दवा बना करके देंगी। उन्हें आप कांटेक्ट करो और उनसे अपना मैन्युफैक्चरिंग करवाओ और अपने मार्केट में जो है लॉन्च कर दो। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। बाकी का कंप्लीट गाइडेंस आपको कंपनी वाले खुद कर देंगे कि उनका क्या कहीं ना कहीं टर्म्स ऑफ कंडीशन है कि वो कितने प्रोडक्ट आपको स्टार्टिंग में देंगे, कितने का यदि उनसे आप माल लोगे, कितने का दवा बनवाओगे तो आपको कम पैसे में बन जाएगा। ऐसा होगा कि बहुत ही कम क्वांटिटी में आप लोगे तो भाई थोड़ा ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे। तो स्टार्टिंग में कुछ ही कैटेगरी के साथ मार्केट में आओ और थोड़ा सा उस क्वांट जो है कि उसी कैटेगरी को बल्क में लो। जैसे न्यूट्रास्यूटिकल के साथ आ रहे हो भाई, कुछ प्रोटीन वगैरह है, कुछ मल्टीविटामिन का सिरप वगैरह है या कुछ टैबलेट वगैरह है, इन्हीं के साथ मार्केट में आओ और बल्क में ले लो, क्योंकि आपको पता है कि ये आप चला ही लोगे, मेरा मानना है। बाकी आप किस कैटेगरी वाले हो, आपके नियरेस्ट में आप किस डॉक्टर के कोलैब के साथ आपका चलता है, या आपको क्या लगता है कि आपके एरिया में आपके अकॉर्डिंग कौन सी ऐसी मेडिसिन है जो आप चला सकते हो, उनके साथ मार्केट में आ सकते हो। मुझे उम्मीद है कि आप सभी को यह वीडियो कुछ ना कुछ ज़रूर समझ में आई है। हाँ, थोड़ी सी वीडियो लंबी हो चुकी है, कई तरह से समझाने का प्रयास किया हूँ, लेकिन मेरा प्रयास है। यदि आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट में ज़रूर फीडबैक दीजिएगा कि मेरा समझाने का प्रयास कैसा है, अच्छा रहा कि नहीं, आपको समझ में आया कि नहीं। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय बाय।